हेलो, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं जामिया इस्लामिया के course code B zero five B A political science और बी ए के जो है एंट्रेंस टेस्ट के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं कि आप 2021 में जो है एंट्रेंस टेस्ट की कैसे प्रिपरेशन कर सकते हैं, एलिजिबिलिटी कंडीशन क्या होती है। तो डिटेल में हम जो है इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं सारी चीज़ों पे। एंट्रेंस क्वेश्चन पेपर आपको कैसे जो है कवर करने हैं, बुक्स आपको कौन सी परचेज करनी है और सिलेबस आपको क्या-क्या पढ़ना है। तो हम डिटेल में इसमें जो है सारी चीज़ें एक एक करके डिस्कस करने जा रहे हैं, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, एंट्रेंस क्वेश्चन पेपर जो है चैनल पर सॉल्व कर रखे हैं ऑलरेडी पहले से ही, तो जिसका वो वीडियो देखनी होगी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा ताकि आप वहां से देख पाएँ, ठीक है। और टेलीग्राम का लिंक भी और इंस्टाग्राम का लिंक भी, तो टेलीग्राम और इंस्टाग्राम का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप जो है चेक कर सकते हैं। आइए अब हम एक एक करके बात करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं एलिजिबिलिटी कंडीशन, कौन से स्टूडेंट्स जो है एलिजिबल होते हैं कि फॉर्म भर सकते हैं। तो आइए हम सबसे पहले बात करते हैं एलिजिबिलिटी कंडीशन क्या है। देखिए एलिजिबिलिटी कंडीशन क्या है, सीनियर सेकेंडरी स्कूल सर्टिफिकेट्स और an equivalent examination with not less than 50% marks in aggregate of best 5 paper. इसका मतलब क्या है कि आपके ट्वेल्थ में एटलीस्ट 50% मार्क्स होने चाहिए। एग्रीगेट जो है टॉप 5 पेपर का आप जो है काउंट कीजिएगा। जैसे आपके पास 6 सब्जेक्ट्स हैं तो आप अपने जो है बेस्ट 5 पेपर्स का टोटल कीजिएगा और उसमें आपके 50% मार्क्स आने चाहिए, जो कि नॉर्मली आ जाते हैं ईजिली। तो अगर आपके 50% मार्क्स हैं ट्वेल्थ में तो आप एंट्रेंस टेस्ट के लिए एलिजिबल हैं। चाहे हम BA honours political science की बात करें, चाहे हम बात करें बीए की बैचलर ऑफ आर्ट्स, ठीक है। और एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर दूं, BA political science हो या फिर बीए हो, इनका कॉमन एंट्रेंस टेस्ट होता है, ठीक है। अलग-अलग एंट्रेंस टेस्ट नहीं होता और इनका कोर्स कोड है बी जीरो फाइव, ठीक है। आइए अब हम नेक्स्ट बात करते हैं, प्रोग्राम, ड्यूरेशन, सीट्स और टोटल फीस। तो BA honours political science की बात करें हम, चाहे बीए की बात करें, देखिए टाइम की बात करें तो कितने 6 सेमेस्टर हैं, इसका मतलब क्या है 3 ईयर्स। और सीट्स की बात करें तो BA honours political science में जो 42 सीट्स हैं, बीए में 68 सीट्स हैं और टोटल फीस है 7200। तो टोटल फीस जो ये 7200 है, ये ईयरली फीस है, ध्यान रखना है आपको। ये कौन सी फीस है, ईयरली फीस है, मंथली फीस नहीं है। बच्चों को डाउट होता है क्या ये फीस मंथली है, नहीं, ये फीस ईयरली है, ठीक है। तो ये फीस आपको साल में सिर्फ एक ही बार देनी है, 7200। जब आप सेकंड ईयर में जाएंगे तो आपको सेकंड ईयर की फीस अगेन 7200 देनी पड़ेगी, ठीक है। तो मंथ वाइज नहीं है फीस, ये कैसी है, ईयर वाइज, ठीक है।
आइए अब हम नेक्स्ट बात करते हैं एग्जाम पैटर्न के बारे में। देखिए एग्जाम पैटर्न जो होता है वो होता है एमसीक्यू क्वेश्चन आते हैं, इसमें 100 एमसीक्यू क्वेश्चन आते हैं। जैसे यहाँ मेंशन है मैक्सिमम मार्क्स और यहाँ पर टाइम मेंशन है कि कितने घंटे का एग्जाम होता है, तो वन आवर्स फोर्टी फाइव मिनट्स, ठीक है। और नेगेटिव मार्किंग की बात करें तो नेगेटिव मार्किंग होती है one fourth point two five, ठीक है। अब पैटर्न कैसा होता है, देखिए इसमें लैंग्वेज स्किल के क्वेश्चन आते हैं ट्वेंटी मार्क्स के, मतलब ट्वेंटी एमसीक्यू लैंग्वेज से आते हैं, जनरल अवेयरनेस के फोर्टी मार्क्स के क्वेश्चन, रीजनिंग के ट्वेंटी मार्क्स के क्वेश्चन और सोशल अवेयरनेस के ट्वेंटी मार्क्स के क्वेश्चन। तो ये चार चीज़ों से क्वेश्चन आते हैं, लैंग्वेज से, जनरल अवेयरनेस से, रीजनिंग से और सोशल अवेयरनेस से। आइए हम एक एक करके देखते हैं इसको डिटेल में। सबसे पहले हम देखते हैं सोशल अवेयरनेस। तो देखिए सोशल अवेयरनेस में अगर हम बात करें तो सोशल अवेयरनेस आपको मैंने बता दिया ट्वेंटी मार्क्स की। तो देखिए इसमें टॉपिक्स कौन-कौन से कवर होते हैं। Corporate social responsibility, government scheme काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है, तो जो जो मैं टिक कर रहा हूँ, जो बता रहा हूँ इंपॉर्टेंट है, तो वो आप लोगों को अच्छे से करना है और आपको कवर कैसे करना है मैं साथ-साथ ये भी बताते चलूँगा, ठीक है। तो इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है गवर्नमेंट स्कीम। टॉपिक्स कौन-कौन से पूछे जाते हैं वो भी मैं आपको बता रहा हूँ। Corporate social responsibility, social and economic development, human and rural development, current affair magazines, ये आपको याद रखना, ये इंपॉर्टेंट है। वुमेन ओरिएंटेड स्कीम इंपॉर्टेंट है, आईआरडीपी स्कीम ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Human rights, agriculture, current affairs, Indian polity ये भी इंपॉर्टेंट है, एम्प्लॉयमेंट एंड लिटरेसी ये भी इंपॉर्टेंट है, और gender and social groups, environmental issue, education and health issue, sex ratio and census. तो ये चीज़ें इसमें से जो है कुछ इंपॉर्टेंट पार्ट है, जैसे कि मैंने आपको ये बताया government scheme, current affairs magazine, women oriented scheme, IRDP schemes जो है, करंट अफेयर्स और इंडियन पॉलिटी, ये कुछ इंपॉर्टेंट पार्ट है जहाँ से क्वेश्चन जो है बार बार पूछे जाते हैं सोशल अवेयरनेस में। बाकी चीज़ों से भी पूछे जाते हैं लेकिन मेन इंपॉर्टेंट यही है, ठीक है। तो अब आप सोशल अवेयरनेस को कवर कहाँ से कर सकते हैं? सोशल अवेयरनेस के लिए कवर करने के लिए बेस्ट पार्ट रहेगा कि आप जो है मैगजीन्स जो आती है मंथली मैगजीन्स, जैसे प्रतियोगिता दर्पण आती है, तो कोशिश कीजिएगा आप मंथली मैगजीन से कवर कीजिएगा। मंथली मैगजीन लीजिएगा, आप चाहें तो सिक्स मंथ वाली मैगजीन्स भी ले सकते हैं जिसमें सिक्स मंथ का सारा होता है, पर सिक्स मंथ का सारा पढ़ने में लग जाता है टाइम। वन मंथ का रहेगा तो छोटा-छोटा कवर करने में आसानी रहती है और जल्दी कवर भी हो जाता है। तो सोशल अवेयरनेस के लिए बेस्ट पार्ट यही रहेगा कि आप जो है इस तरीके से कंप्लीट करें सोशल अवेयरनेस के लिए। बाकी वीडियो मैं अपलोड ज़रूर करूंगा सोशल अवेयरनेस से रिलेटेड भी। और सबसे ज़रूरी चीज़, नोट्स साथ-साथ बनाते रहिएगा। जो भी पार्ट्स आप पढ़ रहे हैं, जो आपको लग रहा है ये इंपॉर्टेंट है या जो चीज़ें आप लोगों को याद नहीं रह रही है, तो उसके नोट्स तो ज़रूर बनाइएगा। ये चीज़ आप लोगों को याद रखनी है, ठीक है।
आइए नेक्स्ट देखते हैं हम रीजनिंग। अब रीजनिंग के लिए अगर मैं बात करूँ, देखिए रीजनिंग भी ट्वेंटी मार्क्स की है। रीजनिंग के लिए तो बेस्ट पार्ट रहेगा कि आप जितने भी पास्ट ईयर में क्वेश्चन आए हुए हैं बस सिर्फ उसी क्वेश्चंस को कर लीजिए और उससे रिलेटेड थोड़े से क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लीजिए। रीजनिंग के लिए ये पार्ट जो है बेस्ट रहेगा। बाकी आप लोग जो है बुक से भी प्रिपेयर कर सकते हैं, पर मैं बात करूं कि बेस्ट पार्ट क्या रहता है एंट्रेंस टेस्ट जिन भी बच्चों ने निकाला है सबका एक ही पैटर्न था कि उन्होंने सिर्फ और सिर्फ रीजनिंग के लिए उन्होंने इतना एफर्ट्स नहीं डाला क्योंकि रीजनिंग बहुत आसान आती है, ठीक है। और एंट्रेंस टेस्ट के लिए आप लोगों को याद रखना, मैं अभी बताने वाला हूँ कि कैसे कैसे आपको सिलेबस कवर करना है। खाली अपने टेस्ट के एंट्रेंस पेपर प्रिपेयर नहीं करने, हर कोर्स का एंट्रेंस टेस्ट का प्रिपरेशन प्रिपेयर करने हैं। तो हम एक एक करके जो है वो सब चीज़ें भी अभी देखने वाले हैं। आइए पहले रीजनिंग की बात कर लेते हैं। देखिए clock and calendar, word formation ये पेपर में पूछता है, एनालॉजी पेपर में पूछता है, मिसिंग कैरेक्टर फाइंडिंग ये भी पेपर में पूछता है, नंबर सीरीज कंप्लीशन ये भी पेपर में पूछता है, ब्लड रिलेशन के भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सीरीज कंप्लीशन के भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, डायरेक्शन सेंस टेस्ट भी आता है, लेटर एंड सिंबल सीरीज भी आती है, लॉजिकल सीक्वेंस ऑफ वर्ड्स भी आते हैं, कोडिंग एंड डिकोडिंग जो है काफ़ी बार पूछता है पेपर में, ऑड मैन आउट ये भी पूछता है, मिसिंग नंबर भी पूछता है, क्लासिफिकेशन भी आता है, कॉन्टीन्यूस पैटर्न सीरीज भी आती है, सिलोजिज्म भी आते हैं, और वर्बल क्लासिफिकेशन भी, और कैलेंडर भी, और पजल भी। तो देखिए ये तो सारी चीज़ें इसमें है कि हाँ रीजनिंग में हम क्या-क्या कवर कर सकते हैं। रीजनिंग के लिए अगर आप बुक लेना चाहें तो आर एस अग्रवाल ले सकते हैं, ठीक है, बेस्ट रहेगी रीजनिंग के लिए अगर आप बुक से प्रिपेयर करना चाहें। वैसे मैं कहूँगा रीजनिंग के लिए बेस्ट पार्ट रहेगा कि आप सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन पेपर में जो क्वेश्चन आए हुए हैं उसको कवर कर लें, अपने ही कोर्स के नहीं अदर कोर्स के भी। देखिए बैचलर का जो एंट्रेंस टेस्ट का सिलेबस होता है वो लगभग हर कोर्स का सेम होता है, तो आप लोगों को अपने ही कोर्स का एंट्रेंस पेपर नहीं करना, बाकी अदर भी करने हैं। क्यों करने हैं ये मैं आपको जो है अभी लास्ट में बताता हूँ चीज़ें, ताकि आप लोगों को क्लियर हो जाए। तो रीजनिंग का पार्ट आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। रीजनिंग के लिए बुक आप लेना चाहें तो कौन सी बुक ले सकते हैं, आर एस अग्रवाल, ये बेस्ट रहेगा अगर आप बुक लेना चाहें तो। आइए अब हम नेक्स्ट देखते हैं जनरल अवेयरनेस। जनरल अवेयरनेस के लिए सबसे बेस्ट पार्ट रहेगा कि आप जो है ल्यूसेंट का लेटेस्ट एडिशन ले लीजिएगा, ठीक है। जनरल अवेयरनेस तो बिल्कुल आपको इसमें कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना, जनरल अवेयरनेस को आपको अच्छे से कवर करना है। तो बेस्ट पार्ट रहेगा कि आप जो है ल्यूसेंट के लेटेस्ट एडिशन वाली बुक ले लीजिएगा, ठीक है। लेटेस्ट एडिशन जो भी हो वो बुक आप लोगों को ले लेनी है, बेस्ट पार्ट रहेगा क्योंकि ये सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि जनरल अवेयरनेस फोर्टी मार्क्स की है, फोर्टी मार्क्स मायने रखते हैं एंट्रेंस टेस्ट के लिए। अब देखिए जनरल अवेयरनेस में आपको कवर क्या क्या करना है, हिस्ट्री, इंडियन पॉलिटी पे आपको इसमें सबसे ज़्यादा जोर देना है, ये चीज़ आपको याद रखनी है। हिस्ट्री भी पढ़नी है आपको, लेकिन सबसे ज़्यादा जोर जो देना है वो देना है इंडियन पॉलिटी पढ़ने पे। Geography, general science, Indian economy पे भी आपको इसमें जोर देना है। Business aptitude, current affairs, banking abbreviation, general abbreviation, ठीक है। और इसमें क्या-क्या आप लोगों को पढ़ना है, prize, awards, sports, important days, एक से दो क्वेश्चन आते हैं डेज से रिलेटेड, ठीक है। फर्स्ट, लार्जेस्ट, स्मॉलेस्ट, ये सब चीज़ें आप लोगों को पढ़नी है। फेमस प्लेस भी पढ़नी है, इन्वेंशन भी पढ़नी है, इंडियन नेशनल मूवमेंट भी पढ़ना है, और फेमस पर्सनैलिटीज़ के बारे में भी, और वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन, वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशंस के बारे में भी जो है आपको ये चीज़ें पता होनी चाहिए, ठीक है। तो जनरल अवेयरनेस के लिए जो बेस्ट पार्ट रहेगा, आप ल्यूसेंट की बुक ज़रूर लीजिएगा, वो भी लेटेस्ट एडिशन, क्योंकि जनरल अवेयरनेस में आप लोगों को पहले ही क्लियर कर दूँ, फोर्टी मार्क्स, फोर्टी मार्क्स बहुत होते हैं, ठीक है। आइए अब हम नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट पार्ट आता है हमारा लैंग्वेज स्किल। अब देखिए लैंग्वेज स्किल्स जो आती है वो आती है ट्वेंटी मार्क्स की। तो इसके लिए जो बेस्ट रहेगा, आप अरिहंत की, अरिहंत की बुक ले लीजिएगा, ऑब्जेक्टिव जनरल इंग्लिश आती है। कौन सी बुक आती है? ऑब्जेक्टिव जनरल इंग्लिश। तो इंग्लिश के लिए अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो इंग्लिश के लिए ये बुक ले लीजिएगा, ठीक है। लैंग्वेज स्किल का आप ट्वेंटी मार्क्स के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप इंग्लिश के लिए कौन सी बुक ले लेंगे? ऑब्जेक्टिव जनरल इंग्लिश, ठीक है। बुक का क्या नाम है? ऑब्जेक्टिव जनरल इंग्लिश, ठीक है। तो आपको दो बुक तो ज़रूर ले लेनी है, एक इंग्लिश के लिए ज़रूर लेनी है और एक जनरल अवेयरनेस के लिए ज़रूर लेनी है। ये चीज़ आपको याद रखनी क्योंकि ये दो रोल मेन प्ले करते हैं एंट्रेंस टेस्ट निकालने के लिए, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या-क्या आ जाता है। स्पेलिंग टेस्ट जो है कभी-कभी पूछ लेते हैं, cloze test, fill in the blanks ज़रूर आते हैं, ईडम्स एंड फ्रेसेस ज़रूर आते हैं, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन कभी आ गए तो पांच क्वेश्चन एक साथ आ जाते हैं, नहीं तो एक आध क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है। ऑड वर्ड्स आते हैं, प्रीपोजिशन आती है, सेलेक्टिंग वर्ड्स आते हैं, कंप्लीटिंग स्टेटमेंट आता है, सिनोनिम्स एंटोनिम्स जरूर पूछे जाते हैं, दो से पाँच क्वेश्चन सिनोनिम्स और एंटोनिम्स के पूछे जाते हैं, आर्टिकल्स, एडजेक्टिव्स, इसमें बहुत सारे टॉपिक्स कवर होते हैं। Sentence improvement, sentence correction, sentence formation, ordering of words, ordering of sentence, verbal analogies, ठीक है, sentence completion, common error detection, direct और इनडायरेक्ट स्पीच, ग्रामर और रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन। देखिए आपको इसमें सबसे ज़्यादा फोकस किस चीज़ पे रखना है। पहली चीज़ स्पेलिंग टेस्ट आते हैं तो कभी पांच क्वेश्चन आ जाते हैं, अदरवाइज जो है नहीं तो एक आध क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है। फिल इन द ब्लैंक्स आपको अच्छे से फिल्स करने हैं। वन वर्ड सब्सटीट्यूशन पे आपको इसमें ध्यान देना है, प्रीपोजिशन पे आपको इसमें ध्यान देना है, सिनोनिम्स एंटोनिम्स जितने ज़्यादा हो सके ज़्यादा से ज़्यादा कवर कीजिएगा, एडजेक्टिव्स, ठीक है। और इसमें जो इम्पोर्टेंट है इंपॉर्टेंट है रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, ग्रामर पार्ट और सेंटेंस कंप्लीशन और वर्बल एनालॉजी। तो ये इसमें जो है इंग्लिश में कुछ इंपॉर्टेंट पार्ट है जो कि जो है एंट्रेंस टेस्ट में वो पूछता है, ठीक है। तो ये था हमारा जो है एंट्रेंस टेस्ट का सिलेबस। अब अगर मैं देखिए लास्ट में बात करता हूँ आपको, सबसे पहले आप अगर BA Political Science की तैयारी कर रहे हैं, BA Political Science की तैयारी कर रहे हैं तो आपको एंट्रेंस टेस्ट का सिलेबस तो पता चल गया। अब सेम एंट्रेंस टेस्ट का सिलेबस आप देखेंगे बीए ऑनर्स सोशियोलॉजी का भी है, जियोग्राफी का भी है, बीबीए बीकॉम का भी है, बस थोड़ा सा चेंजेस होता है। तो अगर कोई भी वीडियो है, चाहे BA Political Science की हो, चाहे बीए ऑनर्स सोशियोलॉजी की हो, चाहे जियोग्राफी की हो, चाहे बीए ऑनर्स इंग्लिश की हो, उसमें भी थोड़े बहुत क्वेश्चन जो है हमें मिल जाते हैं जिससे हम प्रैक्टिस कर पाएँ। क्योंकि जनरल अवेयरनेस और social awareness, general knowledge, current affairs, ये सब जो है सबके एंट्रेंस टेस्ट में कॉमनली रहता है। तो जितना हो सके जो है आप एंट्रेंस टेस्ट के जो भी पेपर्स हो सकें सारे के सारे कंप्लीट कीजिए। पर ये चीज़ याद रखिए, दो पेपर तो ज़रूर कीजिए, एक अपना BA Political Science का या हम कहें बीए, और एक बीबीए बीकॉम का, एक बीबीए और बीकॉम का। ये दो एंट्रेंस टेस्ट के पेपर ज़रूर कीजिए सारे के सारे, क्योंकि बहुत क्वेश्चन है जो रिपीट होते हैं एक दूसरे के एंट्रेंस टेस्ट में। कि जैसे अभी मैं बात करूं कि 2018 के क्वेश्चन आंसर जो है अगर जो है बीबीए बीकॉम में है तो वो 2020 में एक से दो क्वेश्चन आए हुए हैं और सेम क्वेश्चन आया हुआ है। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ एक एक क्वेश्चन से ही जो है बहुत बेनिफिट मिलता है, क्योंकि एक एक मार्क्स से पॉइंट टू फाइव से भी एडमिशन रह जाता है। तो इसलिए आप लोगों को एंट्रेंस टेस्ट की प्रिपरेशन में कहीं भी वीक पार्ट नहीं छोड़ना है। तो इसके अलावा आप लोग कोई और डाउट आए तो मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं उस पर वीडियो बना दूंगा, ठीक है। और कट ऑफ के लिए भी जो है मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा। अभी जितना सिलेबस से रिलेटेड था इसलिए मैंने वो सिलेबस वाला पार्ट की वीडियो अपलोड कर दी है। आगे भी आप लोगों को कैसे तैयारी करनी है मैं सारी वीडियो जो है धीरे-धीरे बनाता रहूँगा। और चैनल पे जो भी वीडियो अपलोड हो, चाहे वो किसी भी कोर्स की हो, आप उसको एक बार ज़रूर कवर कर लीजिएगा, एक बार देख लीजिए, बस बात ख़त्म हो जाती है, उसके आपके क्वेश्चन जो है याद हो जाएंगे। तो जितने भी हो सकें एंट्रेंस टेस्ट के लिए आप जितना हो सके बुक से आपको ज़रूर पढ़ना है, सिर्फ और सिर्फ पेपर के भरोसे नहीं बैठना है, ये चीज़ आपको याद रखनी है। पर हाँ, पेपर करना वो सबसे ज़रूरी है, क्योंकि बिना पेपर के एंट्रेंस टेस्ट निकालने में मुश्किल आएगी, क्योंकि पेपर पैटर्न ही आपको नहीं पता होगा तो आप एंट्रेंस टेस्ट कैसे निकालोगे, ठीक है। तो सिलेबस का आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। बाकी एंट्रेंस टेस्ट पेपर किसी को चाहिए होंगे तो मैंने जो है टेलीग्राम पे अपलोड कर रखे हैं, वहाँ देख लेना। उसके अलावा भी अगर किसी के पास टेलीग्राम नहीं हो पहले कोशिश कीजिएगा आप टेलीग्राम इंस्टॉल कर लीजिएगा, या आपको टेलीग्राम इंस्टॉल करना नहीं आता है, कुछ नहीं आता तो वो आप पूछ लीजिएगा, मैं हो सकेगा तो टेलीग्राम इंस्टॉल पे भी एक वीडियो बना दूँगा ताकि आप आसानी से जो है वहाँ से पीडीएफ डाउनलोड कर पाएँ। फिर भी किसी को ज़्यादा प्रॉब्लम हो तो वो मुझे कमेंट कर सकता है, मैं उसका हेल्प कर दूँगा, ठीक है। इसके अलावा अब आप लोगों को कोई डाउट हो तो कमेंट कर दीजिएगा, ठीक है। Thank you.